नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल POLYTECHNIC CLASSES में। फ्रेंड्स, आपके एग्जाम ऑनलाइन हो चुके हैं। उसी सेशन में हम लोग आज के लिए BMEE और BMCE जो सब्जेक्ट है उसका हम लेक्चर नंबर टू लेके आए हैं। यहाँ पे हम लोग ने गलत लिख दिया बेटा, आप लोग ध्यान रखिएगा। लेक्चर नंबर ये टू है, जिसमें हम लोग आज जो हम लोग पढ़ेंगे बेटा चैप्टर टू, सब लोग ने पढ़ रखा है chapter number two fuel and combustion, ठीक है ना। तो फ्यूल एंड कंबशन जिन लोगों ने नहीं देखा है मेरा, मेरा, मेरा जो थ्योरी लेक्चर है वो लोग आप जाके मेरे फर्स्ट ईयर जो सिविल फर्स्ट ईयर का जो प्लेलिस्ट है उसमें जाके आप लोग देख सकते हैं और वहाँ पे आप लोग जाके फ्यूल एंड कंबशन से रिलेटेड टॉपिक्स को पढ़ सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये जो मैं बता दूं बेटा BMEE है, सभी लोगों को पता है, ये सिविल फर्स्ट ईयर में चलता है subject, civil second, second sem के बच्चे पढ़ते हैं हमारे। और जो BMCE है ये हमारा इलेक्ट्रिकल में चलता है फर्स्ट ईयर में, जिसमें सेकंड सेमेस्टर के बच्चे पढ़ते हैं, ठीक है। तो जो भी बच्चे सिविल फर्स्ट ईयर के हैं और ये इलेक्ट्रिकल फर्स्ट ईयर के हैं तो अपने एक दूसरे के दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे जुड़ सकें और इनमें पढ़ सकें। और भी जिन ब्रांचों में ये BMEE या BMCE चलता है वो दोनों स्टूडेंट्स के लिए, वो दोनों सब्जेक्ट्स जो है स्टूडेंट्स के लिए बेनिफिशियल होगी जिन जिन ब्रांचेस में चलती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा कि BMEE का जो हमारा सेशन MCQ session वो आ चुका है। Lecture one number, number one sources of energy upload हो चुकी है। जिन लोगों ने नहीं देखा है मेरी पुरानी वीडियो MCQ की जाके देख सकते हैं, जिनमें टॉप थर्टी क्वेश्चंस को मैं लेके आया था और काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस को मैंने कराया है। तो जिस टाइप के मैं क्वेश्चन आज भी कराऊंगा अपने फ्यूल कंबशन के सेशन में, तो इससे बाहर कोई भी क्वेश्चन नहीं आने वाला है बेटा। तो इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सीरीज है सेमेस्टर, तो आपके semester exams होने वाले हैं। ये हमारा लेक्चर नंबर टू है, ध्यान रखिएगा गल, गलती से लिख गया है, ठीक है फ्रेंड। तो आप लोग टेलीग्राम ग्रुप पर ज्वाइन हो जाएगा, जहाँ पर आपको सारी pdf आज जैसे वीडियो में बना रहा हूँ इसकी pdf आपको कल अवेलेबल करा दूंगा, जिससे आप लोग अच्छे से पढ़ सकते हैं और चीज़ों को समझ सकते हैं। तब तक आप लोग वीडियो देखिए और वीडियो के थ्रू एनालिसिस कीजिए कि किस तरीके से मैं चीज़ों को समझा रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने सब चीज़ मेंशन कर रखी है, डिस्क्रिप्शन खोल के आप लोग हमारे youtube channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और साथ ही साथ टेलीग्राम पर जुड़ जाइए, जहाँ पर आपको pdf मिलती रहेगी, ठीक है फ्रेंड्स। तो अपने दोस्तों के साथ बता दीजिएगा कि सिविल ईयर या इलेक्ट्रिकल फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, ठीक है फ्रेंड्स। बाकी क्वेश्चन नंबर वन पे चलिए स्टार्ट करते हैं पहला सेशन अपना। और जो हमारा क्वेश्चन नंबर वन है, रासायनिक ईंधन के मुख्य तत्व होते हैं, the main component of chemical fuel is, ठीक है। तो हमें बताना है कि मुख्य तत्व कौन से होते हैं। पहला ऑप्शन है sulphur and hydrogen, second option राख और उड़नशील पदार्थ, थर्ड ऑप्शन है कार्बन और हाइड्रोजन, एंड डी ऑप्शन है नन ऑफ दी। तो जल्दी से बेटा कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा कि जो रासायनिक ईंधन होते हैं, राख की जो ऐश की बात की जा रही है, ash and volatile material, English में लिखना भूल गया हूँ बेटा, इंग्लिश वाले बच्चे देख लीजिएगा, ठीक है, volatile material, ash and volatile material होता है हमारा। तो जल्दी से बेटा कमेंट कीजिए, the main component of chemical fuel is sulphur and hydrogen, ash and volatile material, carbon and hydrogen, none of these. तो जल्दी से कमेंट कीजिए। तो बेटा आपको बता दूं आंसर क्या होगा इसका, कार्बन एंड हाइड्रोजन। ध्यान रखिएगा जितने ज़्यादा केमिकल फ्यूल्स होते हैं उनमें कार्बन की मात्रा और हाइड्रोजन की मात्रा सबसे ज़्यादा होती है, ठीक है ना। यही हमारे क्या होते हैं, मेन कंपोनेंट होते हैं हमारे केमिकल फ्यूल के। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर हो रहा है आपको क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देख लीजिए सभी को, ईंधन का दहन, फ्यूल ऑफ कंबशन, ठीक है, कैसी होती है? एक न्यूक्लियर क्रिया होती है, न्यूक्लियर रिएक्शन, रासायनिक क्रिया, chemical reaction, both A and B means दोनों ऑप्शन सही हैं या इनमें से कोई नहीं, नन ऑफ दी। तो जल्दी से बेटा कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा। जो कंबशन ऑफ फ्यूल होता है हमारा, कैसा रिएक्शन होता है, सभी को पता है, इजी क्वेश्चन पूछा गया है। ऑप्शन बी हमारा सही है, केमिकल रिएक्शन होता है हमारा कंबशन ऑफ फ्यूल में, जिनमें हमारा फ्यूल हमारा बर्न होता है ऑक्सीजन के प्रेजेंस में और एक हमारा प्रोडक्ट हमारा बन के तैयार होता है। तो सेकंड का ऑप्शन हमारा बी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री देख लीजिएगा। दहन क्रिया को संपन्न करने के लिए आवश्यक है the following requirement for completing the combustion process. पहला ऑप्शन है कंबस्टिबल मटेरियल, ज्वलनशील पदार्थ, दूसरा है प्रज्वलन तापमान, इग्निशन टेम्परेचर, थर्ड ऑप्शन है ऑक्सीजन एंड डी है ऑल ऑफ अबव। तो जल्दी से कमेंट कीजिए, the following requirement for completing the combustion process means combustion process को कंप्लीट करने के लिए क्या क्या चीज़ की जरूरत होती है। तो आप लोग को पता होना चाहिए कंबशन मटेरियल है कि इग्निशन टेम्परेचर की ऑक्सीजन है कि ऑल ऑफ द अबव। तो बेटा आपको बता दूं कि जो भी हमारा कंबशन प्रोसेस कंप्लीट होती है, जब भी हम कंबशन प्रोसेस कंप्लीट करते हैं तो सबसे पहली बात होती है जो कंबशन मटेरियल लिया हमने, ज्वलनशील पदार्थ हमने लिया है, वो हमने पूरी तरीके से जलना चाहिए। इग्निशन टेम्परेचर हमारा प्रॉपर होना चाहिए जिस पे हमारा वो बर्न करेगा, और साथ ही साथ ऑक्सीजन की मात्रा प्रॉपर होनी चाहिए बर्न करने के लिए। तो तीनों ऑप्शन हमारे सही है, ध्यान रखिए बेटा, ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है। इसका मतलब ऑप्शन डी हमारा क्या है, सही है इस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, क्लियर होगा बेटा सभी को। और थर्ड का ऑप्शन बी डी ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिएगा, फोर्थ क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक ठोस ईंधन है? Which of the following is natural solid fuel. तो इजी क्वेश्चन पूछा गया है, solid fuel, natural solid fuel से रिलेटेड क्वेश्चंस को पूछे गए हैं। पहला ऑप्शन है चारकोल, सेकंड ऑप्शन है कोक, थर्ड ऑप्शन है एंथ्रासाइट एंड फोर्थ ऑप्शन है पल्वराइज कोल, जैसे कहते हैं चूर्णित कोयला। तो आप लोग को पता होना चाहिए नेचुरल सॉलिड फ्यूल कौन कौन से होते हैं। आप लोग सब ध्यान रखिएगा, natural solid fuels, natural liquid fuels and natural gas fuel. तो ये तीनों के बारे में आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा, ठोस, द्रव और गैस पदार्थ कौन कौन से होते हैं प्राकृतिक। ठीक है, तो प्राकृतिक ठोस ईंधन कौन कौन से होते हैं बेटा? पहला चारकोल है, दूसरा कोक है, तीसरा एंथ्रासाइट है। तो आपको बताइए ठोस ईंधन कौन सा होता है? चारकोल की बात की, चारकोल हमारा ठोस ईंधन नहीं होता। कोक की बात की, कोक नहीं होता है। एंथ्रासाइट की बात की तो एंथ्रासाइट जो एंथ्रासाइट क्या होता है? एंथ्रासाइट कोल का एक फॉर्म होता है, एक टाइप्स कोल का होता है एंथ्रासाइट।
ठीक है, तो ये हमारा क्या होता है, सॉलिड फॉर्म में पाया जाता है, इसीलिए नेचुरल सॉलिड फ्यूल्स होते हैं। बाकी पल्वराइज कोल, पल्वराइज कोल हमारे नेचुरल नहीं होते, इसको बनाया जाता है। ठीक है, तो ये सारे ऑप्शन हमारे गलत है, ए बी और डी। ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन सी हमारा सही है, फोर्थ का ऑप्शन सी सही है। सबको क्लियर हो रहा है बेटा? जिन लोगों ने नहीं पढ़ रखा ध्यान से पढ़ लीजिएगा, और आपको सेशन कैसा लग रहा है आप कमेंट करके आंसर जरूर बताइएगा बेटा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक द्रव ईंधन है? Which of the following is natural solid fuel. अब द्रव के बारे में पूछा गया है, नेचुरल सॉलिड फ्यूल्स के बारे में पूछा गया है। पहला है डीजल, दूसरा है पेट्रोल, तीसरा है मिनरल ऑयल, चौथा है चार। तो जल्दी से बेटा कमेंट कीजिए, डीजल है कि पेट्रोल है कि मिनरल ऑयल है कि टार है। तो नेचुरल सॉलिड फ्यूल की बात की, डीजल हमारा नेचुरल नहीं होता क्योंकि ये बनाया जाता है। पेट्रोल की बात की जाए तो पेट्रोल भी हमारा बनाया जाता है। तार की बात की जाए तो तार भी हमारा बनाया जाता है। ठीक है, ये सब कैसे होते हैं? कृत्रिम होते हैं, तीनों हमारे कृत्रिम होते हैं। लेकिन मिनरल ऑयल्स क्या होते हैं? ये हमारे पृथ्वी पर नेचुरली प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं, इसीलिए ऑप्शन सी हमारा सही है। फिफ्थ का ऑप्शन सी सही है। सभी लोग क्लियर हो रहा है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स देख लीजिएगा, निम्न में से कौन सा प्राकृतिक गैस ईंधन है? Which of the following is the natural gas fuel. First है कोल गैस, डी बी है प्रोड्यूसर गैस, सी है ब्लास्ट फर्नेस गैस, डी है मीथेन। तो आप लोगों को पता होना चाहिए प्राकृतिक गैस ईंधन कौन सा होता है। कोल गैस की बात की जाए, कोल गैस हमारा बन के तैयार होता है, ये प्राकृतिक नहीं होता है। प्रोड्यूसर गैस की बात की जाए, प्रोड्यूसर गैस भी हमारा प्राकृतिक नहीं होता, ये भी बनता है बेटा। और तीसरी ब्लास्ट फर्नेस की बात करें तो ब्लास्ट फर्नेस गैस भी हमारा ब्लास्ट फर्नेस हमारा जो मेथड होता है उसमें हमारा ये बन के तैयार होता है। मीथेन की बात की जाए, मीथेन ही हमारा नेचुरल गैसेज होती है जो पाई जाती है। ठीक है, ये अपने आप बनती है, इनमें वो बनाना नहीं पड़ता है। ठीक है, तो नेचुरल गैस फ्यूल कौन सा हो जाएगा? सिक्स्थ का ऑप्शन डी सही है, मीथेन हमारा। ठीक है, तो क्लियर हो रहा है सभी को। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की जाए, क्वेश्चन नंबर सेवन देख लीजिएगा, कोयले का प्रत्यक्ष विश्लेषण में ज्ञात किया जाता है। The direct analysis of coal is known as, उसमें क्या फाइंड आउट किया जाता है, क्या पता लगाया जाता है? नाइट्रोजन, नमी, moisture, C hydrogen and D oxygen. तो जल्दी से कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा कि जो कोयले का डायरेक्ट एनालिसिस होती है उससे क्या हमें पाया जाता है। तो आप लोग को पता होना चाहिए नाइट्रोजन नहीं मिलता है, हाइड्रोजन नहीं मिलता, ऑक्सीजन नहीं मिलता। ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन बी हमारा मॉइस्चर, नमी जो होती है हमारी, ये हमारी क्या होती है, डायरेक्ट एनालिसिस ऑफ कोल में पता लगती है, पाई जाती है। सेवन्थ का ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट एट्थ क्वेश्चन की बात की, दहन क्रिया में ऊष्मीय मान को कम करता है, the reduces the calorific value. जो कंबशन प्रोसेस होती है उसमें ऊष्मीय मान जो कम होता है वो किसकी वजह से कम होता है? कार्बन की वजह से, हाइड्रोजन की वजह से, मीथेन की वजह से या नन ऑफ these. ठीक है, तो आप लोगों को ध्यान से देखना है कि जो कंबशन प्रोसेस हो रही है उसमें कैलोरीफिक वैल्यू की वैल्यू घटनी चाहिए। तो कैसे घटेगी? कार्बन के थ्रू घटेगी, हाइड्रोजन के थ्रू घटेगी, मीथेन के थ्रू या नन ऑफ these. तो जल्दी से कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा। थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। तो कार्बन के थ्रू जो कैलोरीफिक वैल्यू होती है वो बढ़ती है, हाइड्रोजन के थ्रू कैलोरीफिक वैल्यू बढ़ती है, मीथेन के थ्रू कैलोरीफिक वैल्यू बढ़ती है। तो इसका मतलब क्या है, कम तो किसी में हो नहीं रही बेटा। तो तीनों ऑप्शन हमारे गलत हो गए। ऑप्शन कौन सा सही है हमारा? None of these, option D हमारा सही। तो ध्यान रखिएगा बेटा, कभी कभी कुछ ऐसे क्वेश्चन आते हैं जिसका ऑप्शन नन ऑफ these इनमें से कोई नहीं होता है हमारा।
ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ देख लीजिएगा। नाइन्थ, ऊष्मीय मान कितने प्रकार के होते हैं? How many types of calorific values. दो टाइप्स के होते हैं, तीन टाइप्स के होते हैं, एक टाइप का होता है, ये टाइप्स नहीं होते, जीरो टाइप्स के होते हैं। तो आप लोग जल्दी से कमेंट कीजिए how many types of calorific. आप लोगों ने पढ़ रखा होगा कैलोरिफिक वैल्यूज़ कितने टाइप्स के होते हैं। ठीक है बेटा, कैलोरिफिक वैल्यू क्या होता है, कैलोरिफिक वैल्यूज़ को आप पढ़ लीजिएगा। ठीक है, ऊष्मीय मान क्या होते हैं और ऊष्मीय मान के साथ कितने प्रकार के हमारे ऊष्मीय मान होते हैं। तो आप लोग को बता दूं, अब ऊष्मीय मान कितने होते हैं, दो प्रकार के होते हैं। ए ऑप्शन सही है। ठीक है बेटा, और टाइप्स आपको बताने कौन कौन से होंगे, कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन कीजिएगा। दो टाइप्स की जो कैलोरिफिक वैल्यूज होती है कौन कौन सी होती है, नेम मेंशन कीजिएगा आप लोग को। ठीक है ना, नेम जरूर मेंशन कीजिएगा, और जिनको नहीं पता है वो दोबारा जाके पढ़ लीजिएगा कि दो टाइप की कैलोरिफिक वैल्यू कौन कौन सी होती है। ठीक है, अब हमें कमेंट बॉक्स में आंसर चाहिए इसका, मैं आपको आंसर नहीं बताऊंगा इसमें कि दो टाइप्स कौन कौन से होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन देख लीजिएगा। इंजन में अभिघात के दौरान उत्पन्न होती है, what does the occur what does occur during the knocking of engine. जब हमारी अभिघात होता है, नॉकिंग होती है, उसमें क्या चीज़ बनती है? मधुर ध्वनि, जैसे कहते हैं ब्यूटीफुल साउंड, तीव्र ध्वनि इंटेंस साउंड, कम ध्वनि low sound, and D all of above, mean सारी साउंड हमारी निकलती है। तो नॉकिंग के समय आप लोगों ने देखा होगा, नॉकिंग के समय कौन सी आवाज़ निकलती है? बहुत मधुर निकलती है कि तीव्र निकलती है, कम निकलती है, ऑल ऑफ अबव। तो फटाफट कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा इसका। इजी क्वेश्चन है, आप लोगों ने अगर नॉकिंग के बारे में पढ़ रखा है, डीजल इंजन और पेट्रोल इंजन में नॉकिंग क्या होती है, तो आप इन चीज़ों के बारे में आसानी से बता सकते हैं। तो बता दो बेटा, तीव्र जो ध्वनि होती है उसी को नॉकिंग कहते हैं। ठीक है, जब फ्यूल हमारा बर्न होता है तो वो एक साइड से बर्न होकर दूसरी तरफ जाता है, तो वहाँ पर बहुत large amount of pressure temperature बनता है। उस प्रेशर टेम्परेचर के कारण वहाँ पर नॉकिंग हमारी प्रोड्यूस होती है इंजन के अंदर। ठीक है, तो ऑप्शन कौन सा सही है? टेंथ का ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट इलेवंथ क्वेश्चन देख लीजिएगा। इकाई भार पर जब ईंधन के पूर्ण दहन से जो ऊष्मा मिलती है, जबकि जल वाष्प के संघनन से प्राप्त ऊष्मा को सम्मिलित ना हो, तो उसे क्या कहते हैं? इंग्लिश वाले स्टूडेंट पर the heat obtained by the pre combustion of the fuel at unit mass while the heat obtained by the condensation water vapour is not included. ठीक है, not included is called high calorific value ईंधन का ऊष्मीय मान, लो कैलोरिफिक वैल्यू ईंधन का निम्न ऊष्मीय मान, ईंधन का प्रज्वलांक ignition point of the fuel, D option ईंधन का स्फुरांक flash point of the fuel. तो आप लोग को पता होना चाहिए कि जब हम ईंधन को इकाई भार पर जलाते हैं तो उसमें जल वाष्प संघनन को सम्मिलित नहीं करते हैं, ना लिखा है बेटा सम्मिलित नहीं करते हैं, तो किस तरह के हमारे वो ईंधन कहलाते हैं? उच्च ऊष्मीय मान वाले ईंधन, निम्न ऊष्मीय मान वाले ईंधन, ईंधन का प्रज्वलांक, ईंधन का स्फुरांक। तो जल्दी से कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा इसका ऑप्शन। इसके ऑप्शन की बात की जाए तो ऑप्शन क्या होगा कि जब हम बात कर रहे हैं कि संघनन नहीं हो रहा है, तो संघनन नहीं होता है तो किसमें नहीं होता है? ईंधन का निम्न ऊष्मीय मान में। तो ध्यान रखिएगा इलेवेंथ का ऑप्शन बी सही है। Low calorific value does not have condensation of water vapour present in it, it only includes the combustion of fuel and its value is measure per unit mass. ठीक है, तो ये क्लियर हो रहा है बेटा आपको, ऑप्शन हमारा इलेवेंथ का बी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देख लीजिएगा। जो ईंधन का इकाई आयतन के पूर्व दहन से जो ऊष्मा प्राप्त होती है, जबकि संगठन नहीं या संघनन होगा, ध्यान रखिए बेटा ये संघनन होगा यहाँ पे, ठीक है, संघनन ये गलत लिख दिया, संगठन नहीं होगा, संघनन होगा जिसे कंडेंसेशन कहते हैं। तो संघनन से प्राप्त ऊष्मा सम्मिलित की गई हो तो उसे क्या कहते हैं? The heat obtained by the pre-combustion of the fuel at unit volume while the heat obtained by the condensation of water vapor is included as। तो पहला ऑप्शन है ईंधन का उच्च ऊष्मीय मान, high calorific value of fuel, ईंधन का निम्न ऊष्मीय मान, low calorific value of the fuel, ईंधन का प्रज्वलांक, ignition point of the fuel, ईंधन का स्फुरांक, flash point of the fuel. तो फटाफट कमेंट कीजिए, आंसर बताइए। ये संघनन होगा, ध्यान रखिए इंग्लिश वाले राइटिंग सही है, इंग्लिश को आप लोग एज्यूम सही कर लीजिएगा। ठीक है, ईंधन के आयतन पर जब पूर्व दहन से जो ऊष्मा प्राप्त होती है जबकि संघनन से प्राप्त ऊष्मा का सम्मिलित नहीं की गई होती है। ठीक है, तो इसे क्या कहते हैं? ऊष्मीय मान, निम्न मान, प्रज्वलांक, स्फुरांक। तो आप लोग को पता होना चाहिए यहाँ पर क्या किया है, सम्मिलित की गई है, इंक्लूड किया गया है। तो जब इंक्लूड किया जाता है तो कैलोरिफिक वैल्यू बढ़ जाती है और इसे ईंधन का उच्च ऊष्मीय मान ए ऑप्शन हमारा सही है। ध्यान रखिएगा बेटा, ए ऑप्शन हमारा सही है, हाई कैलोरिफिक वैल्यू फ्यूल होती है। ठीक है, ट्वेल्थ क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट थर्टीन क्वेश्चन की बात की जाए, क्वेश्चन नंबर थर्टीन, डीजल इन तेल में अभिघात कम करने के लिए मिलाया जाता है। What should be added to reduce the knocking in diesel oil? पहला है एसीटोन परऑक्साइड, सेकंड है इथाइल नाइट्रेट, सी ऑप्शन है isoamyl nitrate and D option all of. तो आप लोग को पता होना चाहिए कि नॉकिंग को रिड्यूस करने के लिए हम लोग कौन से एजेंट्स को मिलाते हैं या कौन कौन से चीज़ों को मिलाया जाता है। तो बेटा आपको बता दूं, एसीटोन परऑक्साइड को भी मिलाया जाता है, इथाइल नाइट्रेट को भी मिलाया जाता है, आइसोएमाइल नाइट्रेट को भी मिलाते हैं। तो इसका मतलब ऑप्शन कौन सा सही है? ऑप्शन हमारा डी सही है, थर्टीन का ऑप्शन डी सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देख लीजिए। द्रव प्रवाह के अंतर्गत उसके अणुओं में पारस्परिक घर्षण को क्या कहते हैं? ईजी क्वेश्चन पूछा गया बेटा, बहुत ही ईजी क्वेश्चन है ये, और इसका आंसर आप लोग सभी लोगों को क्लियर होना चाहिए। पहला ऑप्शन है सीटेन नंबर, दूसरा ऑप्शन है ऑक्टेन नंबर, तीसरा ऑप्शन है वॉलेटिलिटी, डी ऑप्शन है हमारा विस्कोसिटी। तो आप लोग को पता होना चाहिए द्रव प्रवाह के अंतर्गत उस अणुओं के बीच में जो पारस्परिक घर्षण होता है उसे हम लोग कहते हैं विस्कोसिटी। ध्यान रखिएगा डी ऑप्शन सही है हमारा। विस्कोसिटी होता है जिस जब हम लोग फ्रिक्शन की बात करते हैं तो घर्षण हमारा द्रव में लिक्विड में प्रेजेंट होता है तो उसको हम लोग कहते हैं श्यानता। जिनके एक अणु किसी एक परत के अणु जो होते हैं, द्रव के एक परत के जो अणु होते हैं वो दूसरे द्रव के जो उसी परत उसी द्रव के जो परत दूसरा परत होता है उसके अणुओं के बीच में क्या होता है, घर्षण उत्पन्न होता है, श्यानता उत्पन्न होती है और एक दूसरे को रोकने का प्रयास करते हैं, विरोध उत्पन्न होता है दोनों के बीच में, इसीलिए उसे कहते हैं हम लोग श्यानता विस्कोसिटी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, संहिता विश्लेषण के आधार पर वायु में नाइट्रोजन की मात्रा होती है। The percentage of nitrogen in the air on the mass basis is seventy five percent, seventy seven percent, seventy eight percent, seventy eight three percent. तो आप लोग को पता होना चाहिए कि जो परसेंटेज ऑफ ए नाइट्रोजन होती है एयर में मास बेसिस से कितनी होती है।
सेवेंटी फाइव परसेंट पे होती है, seventy seven percent, seventy eight, seventy three. तो जल्दी कमेंट कीजिए, आंसर बताइए। बहुत ईजी क्वेश्चन पूछा गया, आप लोगों को कन्फ्यूजन किस में होगा? सेवेंटी फाइव होती नहीं है, सेवेंटी थ्री होती है, सेवेंटी सेवन, सेवेंटी एट में से कोई एक ऑप्शन सही है। ठीक है बेटा, तो ऑप्शन को आपको एलिमिनेट करना आना चाहिए। बी या सी में से सही है, जल्दी से कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा। The percentage of nitrogen air on the mass basis is option B हमारा सही है, seventy seven percent, seventy seven percent by mass. तो ध्यान रखिए seventy seven percent by mass, mass basis पूछा कि संहिता विश्लेषण के बेसिस पर, तो आप लोग का ऑप्शन हो जाएगा फिफ्थ का बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आयतनिक विश्लेषण के आधार पर वायु में नाइट्रोजन की मात्रा होती है, the percentage of nitrogen of air on volume basis. तो वॉल्यूम बेसिस में आपको क्लियर होना चाहिए। ऑप्शन ए है ट्वेंटी परसेंट, ऑप्शन बी है twenty one percent, option C seventy eight percent, option D है ट्वेंटी थ्री परसेंट। तो आप लोगों को कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा कि जो percentage of nitrogen in air होती है ऑन वॉल्यूम बेसिस। अभी हमने बात करी थी हमारी मास बेसिस में, अब हम बात कर रहे हैं वॉल्यूम बेसिस में। तो वॉल्यूम बेसिस में जो परसेंटेज एयर होती है कितनी होती है, बीस, इक्कीस, तेईस या सेवेंटी एट। तो फटाफट कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा। ऑप्शन बी हमारा सही है, इक्कीस परसेंट बाई एयर जो होती है वो वॉल्यूम बेसिस पर होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन देख लीजिएगा। ऑरसेट उपकरण से ज्ञात किया जाता है, which is find by the Orsat Orsat operators. आप लोगों ने अगर ऑरसेट ऑपरेटर्स के बारे में पढ़ रखा होगा तो आप लोग क्लियर हो। कई बच्चों को बेटा ये नाम नया दिख रहा होगा, अगर नहीं पढ़ रखा होगा तो आपको ये नया नाम पता चल रहा है। तो पहला ऑप्शन है पेट्रोल की मात्रा, दूसरा ऑप्शन है डीजल की मात्रा, सी ऑप्शन फ्लू गैस की मात्रा, ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। Which is find by the Orsat operators, quantity of petrol, quantity of diesel, quantity of flue gas, none of these. तो आप लोगों को पता होना चाहिए था ऑरसेट ऑपरेटर्स जिस लोगों ने पढ़ रखा होगा तो फ्लू गैस की जो मात्रा होती है, क्वांटिटी ऑफ फ्लू गैस, इसको हम लोग पता लगाते हैं ऑरसेट ऑपरेटर्स के थ्रू। ध्यान रखिएगा सेवनटीन का ऑप्शन सी हमारा सही है, फ्लू गैस की मात्रा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन सभी लोग देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर एटीन है, निम्न में से कौन सा रासायनिक ईंधन है। इजी क्वेश्चन पूछा गया है, इससे आसान क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में आने वाला नहीं है। Which of the following is a chemical fuel. तो अपने दोस्तों के साथ बेटा शेयर कीजिएगा, बताइएगा आपको कैसा लगा सेशन हमारा, किस टाइप के क्वेश्चन थे, कौन सा आंसर गलत है, ये सब चीज़ आप लोग कमेंट कर सकते हैं। Which of the following is chemical fuel, coal, uranium, platinum, thorium. तो फटाफट कमेंट कीजिए, आंसर बताइए केमिकल फ्यूल कौन सा होता है। यूरेनियम और रेडियो एक्टिव होता है, प्लेटिनम भी रेडियो एक्टिव होता है, थोरियम भी रेडियो एक्टिव होता है। तो बचा कौन सा, कोल जो होता है हमारा वो केमिकल फ्यूल होता है, इसको बर्न करने से हमें एनर्जी मिलती है, ऊष्मा प्राप्त होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, निम्न में से कौन सा नाभिकीय ईंधन है। Which of the following is nuclear fuel. तो न्यूक्लियर फ्यूल की बात की जा रही है। न्यूक्लियर फ्यूल में पहला ऑप्शन है uranium and platinum, B option है कोल, सी ऑप्शन है कोयल कोल कोयला, एंड डी ऑप्शन है डीजल और मीथेन। तो फटाफट कमेंट कीजिए, आंसर बताइए नाइनटीन में कौन सा होगा। नाभिकीय ईंधन कौन से होते हैं बेटा, जिनके न्यूक्लियर फ्यूल होते हैं। न्यूक्लियर फ्यूल जिसे हम लोग कहते हैं रेडियो एक्टिव फ्यूल। ठीक है, तो रेडियो एक्टिव में बात की जाए क्या, क्या हमारा वुड नहीं हो सकता, कोयला नहीं हो सकता, मीथेन और डीजल नहीं हो सकता, ये सब हमारे रेडियो एक्टिव नहीं होते हैं। यूरेनियम तो आप लोगों ने पढ़ा रखा, यूरेनियम न्यूट्रल रेडियो एक्टिव होता है और प्लेटिनम भी होता है। तो ये दोनों हमारे क्या होंगे, ये दोनों हमारे होंगे यही हमारा क्या होगा, ऑप्शन सही होगा। तो नाइनटीन का ऑप्शन ए हमारा सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी देख लीजिएगा। गोबर गैस का ऊष्मीय मान होता है, the calorific value of the gobar gas is, पहला ऑप्शन है sixty five M G per K G, B option है nineteen M G per K G, C option है forty nine M G per K G, D option है thirty two M G per K G. तो जल्दी से कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा। गोबर गैस का जो ऊष्मीय मान होता है, कैलोरिफिक वैल्यू कितनी होती है, sixty five, nineteen, forty nine, thirty two. तो गोबर गैस का जो ये बेटा ऐसा क्वेश्चन है जिसमें आपको वैल्यूज क्लियर पता होनी चाहिए, तभी ये क्वेश्चन आप लोग कर पाएंगे। ठीक है बेटा, तो ऑप्शन कौन सा सही है इसमें, ऑप्शन बी सही है। आप लोगों को ध्यान रखना, याद रखना पड़ेगा। नाइनटीन मेगा जूल पर केजी जो वैल्यू होती है ये हमारी किसकी होती है, गोबर गैस की होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देख लीजिएगा। एक अच्छे ईंधन का ऊष्मीय मान होता है, a calorific value of good fuel is कम, अधिक, मध्यम, यह सभी। तो जल्दी से चार ऑप्शन मैंने दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन सही है, जल्दी से कमेंट कीजिए। The calorific value of the good fuel is less, more, medium, all of above. तो फटाफट कमेंट कीजिए। Calorific value of the good fuel is, तो आपको बता दूं बेटा, जो कैलोरिफिक वैल्यू जो गुड फ्यूल की होती है उसकी जो होती है वो सबसे अधिक होती है। ठीक है बेटा, जितनी अधिक कैलोरिफिक वैल्यू होगी फ्यूल उतनी अधिक जल्दी से जलेगा, तेज़ी से हमारा वो जल के बर्न होगा। ठीक है बेटा, तो ऑप्शन कौन सा सही है, ट्वेंटी वन का ऑप्शन बी सही है। कमेंट कीजिएगा, आंसर बताइएगा बेटा सभी लोग। ठीक है, कैसा लग रहा है सेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा ट्वेंटी टू, निम्न में से कौन सा ज्वलनशील पदार्थ है, which of the following is a combustible fuel. Option A है सी ओ, सी ओ मीन्स होता है carbon monoxide gas, B option है नाइट्रोजन गैस, सी ऑप्शन है गंधक जिसे कहते हैं sulphur, D option carbon dioxide gas. ठीक है, तो ये हमारे चार ऑप्शन दे रखे हैं, चार ऑप्शन में से कोई एक हमारा ऑप्शन सही है। ज्वलनशील पदार्थ कौन सा होता है, कंबस्टिबल फ्यूल। इजी क्वेश्चन पूछा गया है, सबको पता होना चाहिए। नाइट्रोजन गैस की बात की, नाइट्रोजन गैस कंबस्टिबल फ्यूल नहीं होता है। सल्फर की बात की, सल्फर हमारा कंबस्शन फ्यूल नहीं होता है। कार्बन डाइऑक्साइड की बात की तो कम, तो सीओ की बात की जाए, जो सीओ होता है जैसे हम लोग कहते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, जो जो कार्बन मोनोऑक्साइड होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड जो गैस होती है कैसी होती है, कंबस्टिबल फ्यूल होती है। तो ऑप्शन हमारा कौन सा सही है, ट्वेंटी टू का ऑप्शन ए सही है। सभी लोग ध्यान रखिएगा बेटा, ठीक है, सभी लोग देखिएगा। नेक्स्ट ट्वेंटी थ्री क्वेश्चन जो है, निम्न में से कौन सा ज्वलन अज्वलनशील पदार्थ है, which of the following is non combustible fuel. ठीक है, तो नॉन कंबस्टिबल फ्यूल होता है हमारा, पहला कौन सा ऑप्शन है, पहला मीथेन है, दूसरा नाइट्रोजन गैस है, तीसरा हाइड्रोजन गैस है, चौथा है हाइड्रोजन सल्फाइड। तो जल्दी से कमेंट कीजिए, आंसर बताइए क्या होगा बेटा कि जो नॉन कंबस्टिबल फ्यूल, जो ज्वलनशील पदार्थ नहीं होते हैं, कौन सा नहीं होता। मीथेन की बात की जाए, मीथेन कैसा होता है, नाइट्रोजन कैसा होता है, हाइड्रोजन कैसा होता है और हाइड्रोजन सल्फाइड। तो आप लोग को पता होना चाहिए प्रॉपर्टीज़, आप लोग को सारे मेटल्स के, सारे कंपाउंड्स की प्रॉपर्टी अगर पता होंगी तो ये आंसर आप लोग आसानी से लगा सकेंगे कि अज्वलनशील नॉन कंबस्टिबल फ्यूल को हमारा कौन सा होता है। ठीक है बेटा, तो ये देख लीजिएगा। इसमें से मीथेन की बात की जाए, मीथेन कैसा होता है, कंबस्टिबल फ्यूल होता है, गैसेस होता है मीथेन हमारा, तो ये ऑप्शन हमारा गलत है।
ठीक है, नाइट्रोजन गैस की बात की तो नाइट्रोजन हमारा अज्वलनशील होता है, ध्यान रखिएगा नाइट्रोजन हमारा क्या होता है, अज्वलनशील पदार्थ। ठीक है, और अगर हाइड्रोजन गैस की तो हाइड्रोजन हमारा ज्वलनशील होता है, हाइड्रोजन सल्फाइड भी हमारा ज्वलनशील होता है। तो ऑप्शन कौन सा सही है, ए गलत, सी गलत, डी गलत, ऑप्शन बी हमारा सही है। ठीक है दोस्तों, सभी लोगों को क्लियर हो रहा है ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन। ठीक है बेटा, तो इसी तरीके से आप लोगों को तैयारी करनी है। इन सारे क्वेश्चंस को आप लोग फिर से देखिएगा, नहीं समझ में आया बेटा दोबारा देखिएगा वीडियो को, ताकि जो क्वेश्चंस आपको नहीं सॉल्व हो रहे हैं पहली बार में तो उनके नोट्स बना के साथ ही साथ क्वेश्चंस जो हमने एमसीक्यू बनाए बेटा उसको भी आप लोग question as it is note कर लीजिएगा वीडियो देख के। बाकी इसकी pdf की बात की जाए तो pdf आपको कल हमारे टेलीग्राम चैनल POLYTECHNIC CLASSES में अवेलेबल करा दूंगा मैं, वहाँ से आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं और सारे आंसर्स को आप लोग नोट कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो बाकी हमारा ये टेलीग्राम चैनल इसी पे जुड़ जाएगा, यहीं pdf मिलेगी आप लोग को, सारी फ्री pdf मिलेगी, कोई मनी नहीं ली जाएगी। youtube channel है हमारा है। बाकी Civil Engineering Department में हमारे कुछ फैकल्टीज वर्क कर रही हैं जो आप प्रो-, वीडियो प्रोवाइड कराएंगी, HIMANSHU VERMA सर हैं। ठीक है बेटा, नेक्स्ट है सचिन प्रताप सिंह सर हैं, नेक्स्ट है अंकित सर। ये सारे सब्जेक्ट्स कवर हो रहे हैं हमारे, किस में कवर हो रहे हैं, Civil Engineering Department में। ठीक है, तो अपने जो भी दोस्त हैं, दोस्तों को, सिविल के दोस्तों को बताइएगा ताकि वो लोग पढ़ सकें। मैकेनिकल डिपार्टमेंट में बात की जाए तो आशीष अग्रवाल सर हैं, ये कुछ टॉपिक्स मैकेनिकल के सब्जेक्ट्स कवर किए जा रहे हैं। साथ ही साथ अमित कुमार सिंह सर हैं, ये भी कवर कर रहे हैं। इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट में बात की जाए तो राशिद सर हैं, जो तीन चार सब्जेक्ट्स हमारे कवर हो रहे हैं, सभी लोग देख लीजिएगा। अपने दोस्तों के साथ इलेक्ट्रिकल जो स्टूडेंट्स हैं, फ्रेंड्स हैं, उनको बता दीजिएगा चैनल के बारे में ताकि सभी लोग डिस्क्राइब कर सकें। नेक्स्ट है गुफरान अंसारी मैडम, ये हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट की मैम है, जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स को कवर करेंगे सारे सब्जेक्ट्स को। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोगों सभी लोगों को क्लियर हो रहा है ये कि किस तरीके से हमारे ये वर्क हो रहे हैं। तो आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, ठीक है। और कोई भी दिक्कत होती है तो हमें लोग को बताइएगा, हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कीजिएगा ताकि अच्छे से आप लोग की प्रिपरेशन हो सके और चीज़ें क्लियर हो सके। इसी तरीके से हम आगे आपके लिए वीडियो लेके आएंगे। और ध्यान रखिएगा बेटा, इससे बाहर कोई भी क्वेश्चंस नहीं आने वाले, ना पूछेंगे। अगर आप लोगों ने इतने ही क्वेश्चंस की प्रैक्टिस अच्छे से कर रखी है तो मैं बता दूं बेटा आपके अच्छे नंबर आने वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो ऐसी इसी तरह से आप लोग प्रिपरेशन करते रहिएगा और मुझे उम्मीद है कि आपकी प्रिपरेशन अच्छी चल रही होगी सबकी। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप लोग अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए।